नमस्कार दोस्तों, मैं देव शर्मा, EDUCATION SUPPORT में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज जो है वो एक नीट से रिलेटेड जो है वो लेटेस्ट न्यूज़ आई है। वैसे अभी लगभग पाँच छः दिनों से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा। दोस्तों, आपके लिए जो है वो नोट्स वगैरह, पीडीएफ वगैरह जो है वो बनाए जा रहे हैं। अब दोस्तों जल्द ही जो है अपन लाइव क्लासेस स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों इसके कारण जो है वो समय नहीं मिल पा रहा था, लेकिन आज जो है वो एक लेटेस्ट न्यूज़ आई है जो मैंने सोचा आपको बतानी ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों नीट से जुड़ी हुई जो है वो सारी न्यूज़ मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। और दोस्तों मैं ये कोशिश करता हूँ कि मैं आपके एक EDUCATION SUPPORT बना के चलूँ, जिससे कि आप भी जो है वो एक एजुकेशन सिस्टम में जो है वो उच्चतम या उच्चतर जो है एजुकेशन सिस्टम प्राप्त करें। तो दोस्तों नेक्स्ट अपन चलते हैं। आज की एक लेटेस्ट न्यूज़ जो है तमिलनाडु से निकल के आई है, जो तमिलनाडु में जो अभी छः या सात दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ने खुद ने कहा था कि भाई जो तमिलनाडु के अंदर जो जितने भी मेडिकल कोर्सेज है उसमें नीट के द्वारा जो है वो एडमिशन न हो। लेकिन दोस्तों 21 तारीख को सुप्रीम कोर्ट ने साफ करते हुए ये तमिलनाडु को ये आदेश दिया कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने तमिलनाडु में एमबीबीएस और बीडीएस कोर्सेज में नामांकन के लिए तमिलनाडु सरकार को ये कहा है कि वो जितने भी मेडिकल कोर्सेज के अंदर दाखिले लेंगे वो सारे जो है वो नीट के लेवल पर हो। नीट के लेवल पर जितने भी एडमिशन करवाए जाएँगे वो मान्य होंगे, अन्यथा जो भी कोर्सेज के अंदर यदि आपका एडमिशन होता है तो वह खारिज कर दिया जाएगा मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के तहत। और उनको कहते हुए ये भी कहा है कि 4 सितंबर 2017 तक अपनी काउंसलिंग भी कंप्लीट करवा लें, जिनके कारण आपको जो है वो किसी भी प्रकार की लेट लतीफ़ी का सामना न करना पड़े और जो जितने भी स्टूडेंट्स अभी कॉलेज में एडमिशन लेंगे उनको भी लेट और लतीफ़ी का जो है वो सामना न करना पड़े। इसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने 21 तारीख को यह फैसला सुनाया। वैसे तो ये 22 तारीख को जो है वो न्यूज़ यहाँ पे मेरे निकल के आई है, लेकिन दोस्तों चलिए मैं आपको आज बता रहा हूँ, अभी मैं बता रहा हूँ आपको, ये तो थी एक न्यूज़ जो है तमिलनाडु सरकार से जुड़ी हुई, नीट से जुड़ी हुई। अब चलते हैं दूसरी न्यूज़ जो नीट यूजी अपन जिसको मुख्य रूप से लेके चलते हैं, नीट यूजी 2017 स्कैम। बहुत बड़ा स्कैम हुआ था दोस्तों, लेकिन फिर भी जो है वो कुछ नहीं हो पाया। इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि एकजुटता की कमी थी। दोस्तों यदि अपन सारे एकजुट होके चलते तो शायद अपन जो है वो जीत जाते, लेकिन दोस्तों क्या हुआ, बीच में ऐसे हो गया कि उन्होंने 6 लाख स्टूडेंट्स को क्या क्या एलिजिबल कर दिया, जिसके कारण जो 6 लाख स्टूडेंट है वो तो बोल नहीं पाए और जो बाकी है वो ऐसे ही झूठों झूठे और लालची लोगों के बीच में जो है वो फंस के रह गए। तो दोस्तों 2017 के अंदर इतना बड़ा स्कैम होकर के भी जो है वो अपने को न्याय नहीं मिला। तो ये एक बहुत ही बुरी बात है। लेकिन दोस्तों, अब जो भी हुआ, मेरे हिसाब से मैं ये समझता हूँ कि सही हुआ है। अब रीनीट या नीट के दोबारा होने का कोई भी प्रकार से चांस नहीं है। वैसे तो मेरे को लगता है आप दो या तीन महीनों से पढ़ाई भी अपनी स्टार्ट कर दी होगी आपने, क्योंकि दोस्तों कई बच्चों ने यहाँ पे वीडियो बनाई थी। उस वीडियो के अंदर उन्होंने ये डाला कि भाई अपनी पढ़ाई जारी रखें, अब रीनीट होके रहेगा। तो अब रीनीट नहीं भी होगा तो भी क्या होगा कि आपने जितनी भी पढ़ाई की है वो आपकी खुद की पढ़ाई है, वो नेक्स्ट ईयर 2018 में काम आ जाएगी। तो दोस्तों ये एक वीडियो मेरे को आपको बतानी थी कि जो तमिलनाडु सरकार है वो भी जो है वो नीट के लेवल पर ही एडमिशन लेगी, वो अपना एक अलग जो है वो नहीं बना सकती कोई भी प्रकार का बोर्ड कि अपन तो दे नीट की और जो तमिलनाडु है वो अपने स्टेट की जो है वो अलग पीएमटी बनाए। तो दोस्तों ये एक छोटी सी न्यूज़ थी जो मेरे को आपका बताना था। अब दोस्तों एक या दो दिनों के अंदर सारे पीडीएफ सारी वीडियो जो है वो तैयार हो जाएगी। अलग अलग डेज में अलग अलग तरीक़ों से जो है वीडियो को एडिटिंग किया जा रहा है। तो दोस्तों वो आपको वीडियोज़ मिलती रहेगी, तो आप भी अपना सपोर्ट देते रहें, उन वीडियो को देखें। Jai hind, जय भारत, वंदे मातरम। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, लाइक और शेयर भी करना मत भूलना, क्योंकि यह एक ऐसा चैनल है जो आपको नीट से रिलेटेड, मेडिकल सपोर्ट से रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ें हैं वो आपको सबसे पहले और सबसे फास्ट बताता है। Jai hind, जय भारत।